प्रेयंकर जी अब चुनावी विदान में हैं वाईनाथ और वाइवरेलि पहले तुम्हें देश की जनता को धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इंडिया गडबंधन को अच्छे नंबर से जिताया और कॉंग्रिस को अच्छे नंबर पे लाएं और बीजेपी का जो 400 पार का जुम्ला था उनको हकीकत याद दिला दी कि जनता कितनी उनसे नराज थी और मैं ये कहूंगा कि जो धर्म की राजनीती है वो सबने देखा था कि अयोदिया में उनकी हार से उनको समझ आया है कि धर्म की राजनीती देश नहीं चाहती है मैं बहुत खोश हूँ कि प्रियांका वायनार से चुनाव लड़ेंगे मेहनत करेंगी वहां भी और मैं उमीद करता हूँ कि वहां की जनता उनको भारी बहुमत से जिताए जब भी में से पूछा गया कि आप सक्रीय राजनीती में कब भाग लेंगे तो मैंने हमेशा बोला कि प्रियांका के संसद में भाग लेंगे पर उनको संसद के रूप पर देखने पर उसके बाद मैं शामिल हो सकता हूँ पर इस बारी जब जो डिसिशन्स बन रहे थे तो उसमें मैंने जरूर ज़्यादा मैंने बोला इस बारी की नहीं मैंने बिल्कुल ना सोना नहीं मैंने का बस अब सक्रिय रागनीती में और संसत में होना जरूरी है उनका खाली प्रचार के लिए नहीं और खाली जो वो इतनी मेंनत करते हैं तो मैं चाहरा था कि वो जो उनके महलाओं के नारे वो लगाते हैं कि मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ या अलग-अलग जो मेंनत करते हैं वो बड़े पाइमाने पर और पार्लेमेंट में होने पर वो अपने काम और अच्छी कर पाएंगी देश की सेवा और तरीके से कर पाएंगी